हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको punjabi dal Makhani बनाना सिखाऊंगी, जो जो कि बहुत ही आसान है, आप आराम से बना सकते हो।
तो ये हमने लिया है दाल और राजमा, मैंने मिक्स करके रखे हैं ये, मतलब थ्री फोर्थ मैंने दाल ली है काली वाली और वन फोर्थ राजमा। मैंने इनको भिगो दिया था, ये एक घंटे पहले के भीगे हुए राजमा और ये दाल है, इसको फूल के इतना हो जाता है, ये काफ़ी बढ़ती है दाल। उसमें अब हम डालेंगे वन मीडियम चॉप्ड अनियन और same one medium chopped tomato, चार कलियाँ मैंने लहसुन के लिए और छोटा सा टुकड़ा अदरक का। उसमें मसाले हैं हल्दी, लाल मिर्च एक एक चम्मच, नमक स्वाद अनुसार और गरम मसाला, देन हींग, थोड़ा सा फुल क्रीम दूध जाएगा इसके अंदर और ऑयल तड़के। तो ये हमने दाल कुकर में डाल दिया है। अभी हम इसको उबालेंगे अच्छे से, थोड़ा पानी डालिए आप इसमें, ये अच्छे से भीग जाए उसे थोड़ा ज़्यादा, जैसे कि मैंने आपको बताया था थ्री फोर्थ दाल है, भीगने के बाद वो फैल जाती है, राजमा वन फोर्थ है, तो उसके अकॉर्डिंग एक कटोरी हो गया पूरा, ये भर गया। तो अब उसमें हम लोग चार कटोरी मैंने पानी डाल दिया है, मतलब चार कप। अभी आप देख सकते हो भीग गई, उसे ज़रा सा ऊपर है। चार कप पानी डालने के बाद इसमें आप डाल दीजिए थोड़ा आधा चम्मच हल्दी डाल दो इसमें, हाफ़ टी स्पून हल्दी। देन नमक, मैंने वन एंड हाफ़ टी स्पून नमक डाला है, नमक आपके स्वाद के अकॉर्डिंग ही रहेगा। इसमें मैंने ये जो चॉप्ड वन मीडियम अनियन है वो भी डाल दिया है, देन चॉप्ड टमाटो भी डाल दिया है। हम लोग dal Makhani पंजाबी लोग ऐसे ही बनाते हैं, मतलब इसको अलग से भूनना नहीं है। साथ में मैंने ये डाला है इसके अंदर मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल हम लोग इसमें डालते हैं कि ताकि उसका एक फ्लेवर आता है दाल के अंदर। तो ये मैंने टू टीस्पून मस्टर्ड ऑयल डाला है। अब हम इसको जब हम बंद करेंगे कुकर को, तो कुकर को हमें विसल्स देनी है। सात से आठ विसल में कुकर ये दाल उबल जाएगी। तो ये अब हमने रख लिया है तड़के के लिए गैस के ऊपर। अब हम इसमें डालेंगे देसी घी। आप देसी घी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मैं भी ये है डाला है मैंने इसमें वन बड़े वाला स्पून मैंने एक देसी घी का डाला है। अब उसमें हम जैसे जब तक जब गर्म हो जाएगा तो उसमें हींग और जीरा डालेंगे। अभी आप देख सकते हैं ये जीरा जब क्रैकल्स हो जाए तो आप इसमें ये जो मैंने अदरक और लहसुन को चॉप्ड किया है वो मैं डाल रही हूँ इसमें। इसको थोड़ा सा हम हिला देते हैं, ये हो जाएगा।
ये देखिए आपकी दाल भी बॉयल हो गई है। अगर आपकी दाल बॉयल नहीं हुई तो आप एक दो विसल और दे देना, आपको आइडिया हो जाएगा जब दाल अच्छे से हो जाएगी तो। ये देखिए भून गया। अब इसमें मैंने लाल मिर्च डाल दिया है इसके अंदर और फिर हम इसको उसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए अदरक लहसुन हो गया। ऑयल हमने उसमें पहले से डाला था दो चम्मच। अब हम देसी घी का ये जो छौंक लगाया है ये हम इसमें डाल देते हैं। अब आप इसके हिला दो। देखो अभी भी इसमें पानी है थोड़ा। अब हम इसको dal makhani हमारी पंजाबी का क्या कि जितना हम स्लो फ्लेम पे फ्लेम पे इसको धीरे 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 थोड़ा करने देंगे, रसने देंगे, मतलब इसको थोड़ा और हम पंद्रह मिनट तक हम इसको और कस इसको होने देंगे। देखिए अभी कलर चेंज हो गया है, मेरा हो गया था, कलर चेंज हो गया इसमें, आपको कलर दिख रहा होगा पूरा अच्छे से। अब इसको रखने रख दो आप गैस के ऊपर, ठीक है। अब आप इसमें आधी कटोरी दूध डाल दो। दस मिनट हो गए थे मुझे उसको अच्छे से रखे हुए। अभी आधी कटोरी दूध डालने के बाद आपको इसको पाँच से सात मिनट तक और पकाना है। थोड़ा सा फिर से आप ढक दो इसको और इसको पकने दो धीरे धीरे। ये देखिए अब मेरा हो गया सात मिनट बाद ये मैं दिखा रही हूँ आपको, ये अच्छे से थिक होगी, रेडी हो गई। अब ये मैं सर्व कर रही हूँ बटर के साथ। तो ये है dal makhani. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and subscribe कीजिए। Thanks for watching my all videos.